Hello एवरीवन, आज हम लोग MODULE-4 MECHANICS का लेक्चर नंबर 4 देखने जा रहे हैं। I hope lecture number 3 तक आप देख चुके होंगे, ठीक है, सीख चुके होंगे। अगर कहीं पे कोई डाउट है तो व्हाट्सअप पे आप फ्री हैं मैसेज करने के लिए, ठीक है। तो बाबू चलिए आज हम लोग न्यूमेरिकल करके देखते हैं, जो आपको कल सिखा रहे थे ना परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम और आपका पैरेलल एक्सिस थ्योरम निकालने के लिए, उसी पे कुछ क्वेश्चन करते हैं हम लोग। तो पहला क्वेश्चन है यहाँ पे, एक सेकेंड, पहला क्वेश्चन है a thin ring of mass 0.25 KG and radius of 0.5 metre, calculate moment of inertia about X axis axis passing through point on circumference and perpendicular to the plane. और दूसरा डायमीटर से। ध्यान से समझिएगा क्वेश्चन को, क्वेश्चन को जब तक आप समझेंगे नहीं तब तक आपसे बनेगा नहीं, ठीक है। तो देखते हैं क्वेश्चन को फिर से एक बार पढ़िए कि उसका एक थिन रिंग है, रिंग है, रिंग है, रिंग है, रिंग है। रिंग का आपको याद होगा कि उसका सेंट्रॉइड कैसे निकालते हैं, एम आर स्क्वायर निकालते थे। पीछे के फॉर्मूले आप सारे याद करके यहाँ पे आए होंगे। तो यहाँ a thin ring of mass 0.25 KG है, एक बॉडी है यानी रिंग है जिसका मास दिया हुआ है 0.25 केजी और रेडियस दिया हुआ है 0.5 metre. Calculate moment of inertia about axis passing through point on circumference. पहला पॉइंट देखना है जो सरकमफ्रेंस से पास कर रहा है। तो एक तो सेंट्रॉइड इसका सेंटर पे ही होगा, पहला जो एक्सिस होगा वो क्या होगा, से एक्सिस पे होगा, जिसको हम लोग क्या बोल रहे थे, आई एक्स एक्स बोल रहे थे, याद आया होगा, या हम बोले थे उसको आई सी से भी डिनोट कर सकते हैं आप, ठीक है। तो आई एक्स एक्स लिखिए या सी लिखिए। तो उसका सेंट्रॉइड क्या है रिंग का, M R square plus plus और क्या बोला कि एक पॉइंट है जो इसके सरकमफ्रेंस से पास कर रहा है, सरकमफ्रेंस से पास कर रहा है, वो क्या है इसका, आई एक्स है। इसी के बीच में आपको क्या निकालना है, मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो आपको पता है कि सेंट्रॉइड का एक्सिस प्लस वहां तक के डिस्टेंस इंटू मास का स्क्वायर, तो डिस्टेंस इसका क्या है, आर है। डिस्टेंस इसका क्या है, अगर सरकमफ्रेंस से पास हो रहा है तो सेंटर टू इसका डिस्टेंस क्या कहलाएगा, रेडियस कहलाएगा। यानी आप इसको एच भी नाम से दे सकते हैं, एच नाम से दे सकते हैं। तो यहाँ पे आई एक्स एक्स निकालना चाहे, आई एक्स निकालना चाहे मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो क्या हो जाएगा, आई एक्स एक्स अब प्लस प्लस कितना, M H square. M H square का कहने का मतलब रेडियस, यहाँ पे क्या है, एच का वैल्यू क्या है, रेडियस है। यानी हम यहाँ पे लिख सकते हैं आई एक्स एक्स कितना होता है, रिंग का आई एक्स एक्स यानी सेंटर ऑफ Centre of centroid about to moment of inertia जो था, सॉरी मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो सेंट्रॉइड के अबाउट था वो कितना था रिंग का, एम आर स्क्वायर। अरे बाबू बहुत मार मारेंगे यहाँ पे। देखिए आपको फॉर्मूला कुछ दिए थे ना, देखिए फॉर्मूला दिए थे ना, रिंग का एम आर स्क्वायर होता है। क्या होता है रिंग का एम आर स्क्वायर? सेंट्रॉइड का moment of inertia about to centroid, जिसको हम लोग आई एक्स एक्स के नाम से देते थे। तो यही पहला पॉइंट तो सेंट्रॉइड का, ये जो सेंटर से दिख रहा है, ये सेंटर से दिख रहा है, लेकिन बोला कोई इसके सरकमफ्रेंस से पास कर रहा है, तो जिसको हम लोग बोल रहे हैं आई एक्स, तो आई एक्स कितना होगा? तो जो होगा आई सी, जो इसको आई सी बोलिए या आई एक्स एक्स बोलिए, ठीक है, एक्स एक्स के अबाउट निकाल रहा है तो एक्स एक्स, तो आई एक्स एक्स प्लस ये दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, तो एच है, लेकिन ये एच है कितना, इसके रेडियस के बराबर, तो मास इंटू रेडियस का स्क्वायर यानी एच का स्क्वायर, यही एच का स्क्वायर, वही चीज बता रहे थे, ठीक है। देखिए तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एम आर स्क्वायर किसका, अबाउट सेंट्रॉइड का, मोमेंट ऑफ इनर्शिया किसका, about to centroid M R square, अब plus M mass into distance का स्क्वायर, तो डिस्टेंस भी इसका कितना आर ही है, तो यहाँ पे हो जाएगा M R square plus M R square equal to two M R square, two M का वैल्यू जीरो पॉइंट टू फाइव और रेडियस का स्क्वायर जीरो पॉइंट फाइव, गुना कर दीजिए, हो गया आंसर, बन गया आंसर, ठीक है, बन गया आंसर। दूसरा हम बोल रहा था इसका डायमीटर से पास कर रहा है, तो डायमीटर तो कहीं से भी हो सकता है ना, डायमीटर ए भी है, डायमीटर ए भी है, डायमीटर ए भी है, डायमीटर से ही पास कर जाए, तो डायमीटर से पास कर जाए तो ये बताइए। अच्छा एक चीज़ और, एक चीज़ और, एक चीज़ और, एक चीज़ और, ये बताइए कि क्या कौन सा थ्योरम था, थ्योरम भी पहचानना था, सॉरी आपको पहले ही हमको बताना चाहिए था, ये कौन सा थ्योरम कहलाया। देखिए इस एक्सिस, ये एक्सिस दोनों क्या है आपस में पैरेलल है ना, पैरेलल है ना, तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम लगा दिए। पैरेलल एक्सिस थ्योरम क्या बताया था, आई एक्स एक्स प्लस जो भी ए मास इंटू रेडियस का स्क्वायर, डिस्टेंस का स्क्वायर। दूसरा में आते हैं, दूसरा में आते हैं, तो ये बोला था, देखिए क्वेश्चन ही बोला था आपका कि एक बार क्या है, axis passing through the point of circumference and perpendicular to the plane, plane के परपेंडिकुलर भी होना चाहिए, ठीक है। और दूसरा क्या बोला था, डायमीटर से पास करे, तो अगर यही ए आई एक्स, ये आपका रिंग है, ये आपका सेंट्रॉइड वाला है, और डायमीटर, डायमीटर से पास करे अगर, तो डायमीटर यही ना हुआ बाबू, तो बताइए तो ये इस पे क्या है, परपेंडिकुलर है ना, तो ये क्या कहलाएगा, परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम। तो दूसरा केस में क्या लगेगा, परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम। न्यूमेरिकल कितना आसान लग रहा है ना, बहुत आसान लगेगा। तो इसका परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम ये क्या कहलाएगा, परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम। तो I Z equal to क्या होगा, I X plus I Y, I X plus I Y. I Z का वैल्यू, I Z क्या कहलाएगा, ये आई जेड क्या है, ये आई जेड क्या है, सेंट्रॉइड वाला है ना, पहले से है ना, सेंटर पे है ना, आई जेड क्या था, सेंट्रॉइड वाला था ना, तो सेंट्रॉइड यानी रिंग का सेंट्रॉइड कितना होता है, M R square. Ring moment of inertia about to centroid कितना होता है रिंग का, M R square plus I X. I X का मतलब ये क्या है, I X plus I Y, I X plus I Y. तो ये भी क्या है बाबू, डायमीटर से तो किधर से भी पास कर सकता है ना, तो एगो के लिए आई वाई, एगो के लिए आई एक्स। और आप पढ़े भी होंगे परपेंडिकुलर एक्सिस थ्योरम, तो I Z equal to बताए थे आपको I X plus I Y. I X का वैल्यू आई डी डायमीटर उसके, और आई वाई का भी वैल्यू उसके डायमीटर के थ्रू ही पास कर रहा है, ठीक है। तो M R square equal to two I D, two I D, ठीक है। तो I D यही निकालना था, I D का वैल्यू निकालना था, तो I D equal to कितना हो जाएगा, ये टू गुना में तो इधर भाग है M R square by two, M का value zero point two five, mass का जो आपका आर का वैल्यू कितना था जीरो पॉइंट फाइव का स्क्वायर बाई टू, यही आपका आंसर हो गया, ठीक है, यही आपका निकल गया। तो I D का वैल्यू कितना आया यहाँ पे, I D का वैल्यू आ गया zero point zero three one two five K G पर मीटर स्क्वायर। I D किसके किसके बराबर, दोनों इक्वल था ना, तो आई क्योंकि डायमीटर सर्कल में डायमीटर सब क्या होता है सेम ही होता है, तो I X I Y same ही होगा, वो कितना के बराबर होगा zero point three one two five K G metre square, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अच्छा ये, अच्छा आप सोच रहे होंगे कि सर आप बताए थे मोमेंट ऑफ इनर्शिया का एम एम के पावर फोर होता है, वो किसके लिए था, एरिया मोमेंट ऑफ इनर्शिया के लिए था। Mass moment of inertia mass का क्या हो जाएगा, केजी हो जाएगा ना, और इसका कितना हो जाएगा, मास का केजी हो जाएगा, और ये, ये जो डिस्टेंस रहेगा उसका एम स्क्वायर करेंगे, ठीक है, मीटर स्क्वायर करेंगे। तो I hope clear हुआ होगा कि क्यों हम लोग यहाँ पे केजी लिख रहे हैं, क्योंकि हम लोग क्या निकाल रहे हैं, मास मोमेंट ऑफ इनर्शिया यहाँ पे निकाल रहे हैं। चलिए एक क्वेश्चन तो बता दिए, अब दूसरा क्वेश्चन करते हैं सॉलिड सिलेंडर का। सॉलिड सिलेंडर याद है इसका फॉर्मूला, जो सेंट्रॉइड मास जो इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकाले थे किसके अबाउट, इस सेंट्रॉइड के अबाउट, वो याद होगा किसका, सिलेंडर का। तो ये सॉलिड सिलेंडर ऑफ और radius two centimetre has mass five gram, fifty gram, if its length is दस सेंटीमीटर, और calculate its moment of inertia about axis passing through its centre and perpendicular, ठीक है, ये क्या है, परपेंडिकुलर और सेंटर से पास कर रहा है, ठीक है, तब क्या होगा इसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया। तो मास दिया हुआ है, लेंथ दिया हुआ है, रेडियस दिया हुआ है। तो यहाँ पे क्या बोल रहा था बाबू कि सेंट्रॉइड का, इसका सेंट्रॉइड का मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है इसका। तो ये देखिए यहाँ पे एक सेकेंड, तो I X is equal to क्या हो जाता था यहाँ पे सेंट्रॉइड का, ये आई एक्स होगा, आई, हाँ नहीं सही, सही है, सही है, एक सेकेंड, अभी तो सेंट्रॉइड का ही निकाल रहे हैं, सेंट्रॉइड ही निकालना है ना। तो सेंट्रॉइड का फॉर्मूला क्या देखे थे, ऊपर लिखा ही होगा एम आर स्क्वायर, देखिए यहाँ पे सेंट्रॉइड का कितना लिखा थे, M R square upon four upon M L square upon twelve, ठीक है, तो यहाँ पे उसी को कर दीजिए, तो क्या हो जाएगा M R square upon four M L square by twelve. M का वैल्यू कितना था, पचास गुने दस के पावर माइनस तीन, के जी में कन्वर्ट कर दिए, रेडियस को भी मीटर में कन्वर्ट कर दिए, टू गुने दस के पावर माइनस दो का square by four. M, M का वैल्यू पचास गुने दस के पावर माइनस तीन, एल का वैल्यू कितना था दस सेंटीमीटर, उसको मीटर में कन्वर्ट कर दिए और उसका स्क्वायर, ठीक है। इसको टोटल कैलकुलेट कीजिएगा तो इसका सेंट्रॉइड निकल गया, ठीक है, सेंट्रॉइड ही पूछा था, देख लीजिए। देखिए a solid cylinder radius two centimetre, mass इतना, if length, calculate its moment of inertia about axis passing through its centre, ठीक है। सेंटर मतलब कहाँ से पास कर रहा है, सेंटर, इसका सेंट्रॉइड ही हुआ ना, सेंटर से कहीं और देखिए यहाँ से पास करता, मान लीजिए एगो पॉइंट यहाँ से सेंट्रॉइड है, यहाँ से कोई आई, इसको आप बना के दिखाइएगा, ठीक है। तो बताइए कितना होगा, तो इसके बीच का डिस्टेंस कितना हाफ पे होगा, यानी कितना था दस सेंटीमीटर का था, तो ये पाँच सेंटीमीटर, ये कितना हो जाएगा पाँच सेंटीमीटर। तो इसका जो वैल्यू आएगा, ये वैल्यू आएगा आई एक्स एक्स का प्लस कितना, इसका मास, मास इंटू एरिया का स्क्वायर यानी डिस्टेंस का स्क्वायर, तब पाँच गुने दस के पावर माइनस टू, क्यों मीटर में बदल दिए इसका स्क्वायर, तो यहाँ पे पॉइंट रहता तो हो जाता, ठीक है, समझ में आया। अगर आई एक्स का वैल्यू बोल दे कि सरकमफ्रेंस से पास कर रहा है, तब उसका मोमेंट ऑफ इनर्शिया बताइए, तब आप ऐसा करते, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ क्या बोला कि सेंटर से पास कर रहा है, तो सेंटर से खाली सेंट्रॉइड निकाल देना है, सेंटर से पास कर रहा है तो खाली सेंट्रॉइड निकाल देना। या ऐसा भी समझ सकते हैं कि पहले तो सेंट्रॉइड इसका यही है, अब इसी से पास कर रहा है तो सेम ही चीज रह गया ना, सेम ही चीज रह गया ना, ऐसा भी समझ सकते हैं, ठीक है। दूसरे तरीके से भी समझ सकते हैं कि सेंटर ये वाला ये था और यहीं से दूसरा एक्सिस पास कर रहा आई एक्स, तो बताइए दोनों के बीच में डिस्टेंस रहा, हम लोग क्या जानते हैं I X X plus mass into distance का स्क्वायर, डिस्टेंस ही जीरो है तो खाली क्या बचा M A I X X और प्लस जीरो, ठीक है, तो बचा आई एक्स एक्स। यानी टोटल बोले तो अगर सेंटर से बोलेगा तो सिर्फ सेंट्रॉइड का moment of inertia about to centroid वाला निकाल दीजिए, जो पीछे फार्मूला दिए उसी पे निकाल दीजिएगा। समझ में आया, समझ में आया, ठीक है। चलिए आते हैं, अब आते हैं डिस्क का, डिस्क का देखते हैं। A circular disc of radius 4 centimeter has mass 50 gram. Calculate moment of inertia about axis passing through point on circumference and perpendicular to plane. पहला बोला परपेंडिकुलर टू द प्लेन, ठीक है, और फिर बोला इट्स डायमीटर, फिर दूसरा बोला डायमीटर से, ठीक है। तो ये बनाते हैं, इसका रेडियस दिया हुआ है चार सेंटीमीटर, उसको मीटर में बदल दिए चार गुने दस के पावर माइनस दो, और मास दिया हुआ पचास ग्राम, तो पचास गुने दस के पावर माइनस थ्री, ठीक है, के जी में बदल दिए। तो एक पहला बोला था कि पासिंग पॉइंट सरकमफ्रेंस पे कर रहा है, सरकमफ्रेंस के परपेंडिकुलर है, तो परपेंडिकुलर मत समझिएगा, ध्यान से देखिएगा।
सरकमफ्रेंस पे परपेंडिकुलर है तो सरकमफ्रेंस, ये सरकमफ्रेंस है, ये परपेंडिकुलर है। इस एक्सिस आई एक्स है जिसको सेंट्रॉइड बोल रहे थे, आई एक्स के बीच में क्या है, पैरेलल ही तो है, ये दोनों पैरेलल ही तो आपस में, तो पैरेलल एक्सिस थ्योरम हो गया। और डायमीटर वाला बोला था, डायमीटर वाला इसके क्या हो गया, परपेंडिकुलर हो गया। क्या हो गया, परपेंडिकुलर हो गया। तो हम लोग एक बार इसका पहले पैरेलल एक्सिस थ्योरम लिखेंगे, तो I X X plus M H square. I X X कितना होता है डी एक्स, डिस्क का M R square upon two होता है, फार्मूला याद करके आएंगे। एम आई रेडियस इसका कितना है, सॉरी डिस्टेंस इसका कितना है, तो रेडियस के बराबर है। डिस्टेंस इसका कितना है, तो रेडियस के बराबर है, एच के इसके बराबर है, रेडियस के बराबर है, तो एम आर स्क्वायर। इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा, टू एलसीएम ले लिए, M R square two M R square, three M R square upon two. M का वैल्यू पचास गुने दस के पावर माइनस तीन, आर का वैल्यू चार गुने दस के पावर माइनस टू का होल स्क्वायर बाई टू, ठीक है। तो ये हो गया आई एक्स एक्स का वैल्यू आ गया, यहाँ से कैलकुलेट कीजिएगा तो वन पॉइंट टू गुने दस के power minus four M M के पावर फोर आ गया, ठीक है। और अगर के जी में बदले होंगे तो के जी कर दीजिएगा बाबू, नहीं यहाँ पे रेडियस ही ले रहा है ना, तो मास है, मास के के जी, के जी में कन्वर्ट कर दीजिएगा, के जी में कर दीजिएगा, ठीक है। के जी पर मीटर, के जी इंटू मीटर के स्क्वायर में कर दीजिएगा, ठीक है। मास ले रहा है तो मास वाला में करेंगे के जी मीटर स्क्वायर, ठीक है। चलिए अब आते हैं परपेंडिकुलर वाला में देखते हैं। परपेंडिकुलर वाला में क्या था, परपेंडिकुलर में ई मान आई एक्स से डायमीटर से पास किया था ना, तो ये आई एक्स हो गया, ये आई बाई हो गया, ठीक है, आई बाई हो गया। तो आई एक्स और आई बाई, जेड के क्या है परपेंडिकुलर ना, तो पहले यहाँ पे जेड है तो I Z, और डिस्क का I Z, I Z मतलब यहाँ पे क्या है बाबू, जो सेंटर पे है वो क्या है, सेंट्रॉइड है, जो सेंटर पे वो क्या है, सेंट्रॉइड है। तो सेंट्रॉइड का वैल्यू कितना होता है, आई सी है या आई एक्स एक्स जो भी बोलिए। तो डिस्क, डिस्क का सेंट्रॉइड का कितना फार्मूला बताए थे, M R square by two बराबर डायमीटर का है ना, तो दोनों डायमीटर तो सेम ही होता है, किसी भी सर्कल पे डायमीटर जिधर से भी खींचिए सेम ही होता है, तो I D I D हो गया। यही एगो निकालना है, यही एगो मोमेंट ऑफ इनर्शिया निकालना है। I D का मतलब डायमीटर के थ्रू मोमेंट ऑफ इनर्शिया, तो आई एक्स के यानी I D लिख दे तो टू I D, तो I D निकालना चाहे यहाँ से तो क्या, क्या हो जाएगा, I D equal to two N A गुना में तो इधर भागा में M R square by four, M का वैल्यू कितना है मास का पचास गुने दस का पावर माइनस थ्री, और रेडियस कितना है फोर गुने दस के पावर माइनस टू का होल स्क्वायर बाई फोर। इसको कर देंगे तो टू गुने दस के power minus five K G metre square, ठीक है। I hope clear हो गया होगा। अब आते हैं यहाँ तक क्लियर हो गया बाबू, यहीं तक ये टॉपिक हो गया। उसके बाद आते हैं प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया में हम लोग बढ़ेंगे, ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया में। तो आज का क्लास इतना ही रहने देते हैं। इस पे न्यूमेरिकल जो बनाए हैं आप बना लिए होंगे, शायद बन गया होगा, ठीक है।
कोई दिक्कत हुआ है क्या क्वेश्चन बनाने में? क्वेश्चन बनाने में कोई दिक्कत हुआ है तो आप पीछे से बैक करके उस क्वेश्चन को देख सकते हैं। आप कहीं भी, आपको बार-बार बोलना पड़ता है, कहीं भी आप क्वेश्चन पूछ सकते हैं, डॉट पूछ सकते हैं, ठीक है। तो हम लोग कल चलेंगे प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया पे, ठीक है, प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया पे। तो प्रोडक्ट ऑफ इनर्शिया को कल देखेंगे हम लोग, ठीक है। थैंक यू सो मच यहाँ तक बने रहने के लिए। फिर हम लोग एक दो लेक्चर में ख़त्म हो जाएगा अब।